कुमारी कंगना रावुत अधेक्ष महोदे मैं आपकी धन्यवादी हूँ कि आज मुझे आपने 2024 के इस बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोकसभा है यह कोई सामान्या लोकसभा नहीं है इस लोग सभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शिश नितित्व हैं हमारे मानिय परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगातार तीसरी बार परधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो हैं वो हातिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पातर हैं हम सब भाते जनता पार्टी के लोग जिनें ये सौभाग्य प्राप्त हुआ और मैं ये भी मानती हूँ के हमारे भात वर्ष की जनता जिनोंने एक स्थेर, सहज और सफल सरकार को चुना है और एक संकल्प को चुना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते हैं के आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थविवस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संगहर्ष सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थविवस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले दस सालों में वो अर्थविवस्था 11 में से 5 में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बजट है इस बजट से जो है वो हमारी अर्थविवस्था को भी तिवरता मिलेगी महोदे जी और जो हमारा 2047 का जो संकल्प है कि विकसित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम एकॉनमी बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड़ आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस तरास्ती के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड के परभार से जो पीडित है मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो वित मंत्री है शिर्मती सिता रमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ के उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका आभार प्रियक्त करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बता कर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भातिय जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के बाद साथ सालों में भी हमाचल परदेश में नहीं हुआ था आप सब हमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे मानिया जो पुरपरदान मंतरी अडल बिहारी जी रहे हैं उन्होंने अपने कारयकाल में जो है वो ग्रामिन परदान मंतरी सडक योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले दस वर्षों में परदान मंतरी नरेंदर मोधी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्ज, ट्रिपल आइटी, आयायम जैसे वैश पूर जो है वो हाइवे दिया हुआ है जिसमें माने मोधे जी पांच से ज्यादा टनल है और सेंतिस से ज्यादा उसमें ब्रिजिज है ऐसे वैश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रेक्चर वहां पे मिली है और साथ ही पूरे देश के लिए जो एक बहुत ही बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाइडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल प्रदेश को दिये हैं अगर मैं ये सूची यहाँ पे रखूँ तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग जाए लेकिन लाखो लाभारती जो है वो चाहे कान हो या आयुशमान हो हमारा हिमाचल प्रदेश एक ऐसे राजे है जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहां घर घर में जो है वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है एक भी माता एक भी बहन गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है और मेरा ये जो सौभाग्य है अठार भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही ये सौभाग्य शाली जो है आठमी अठारमी जो लोग सबा है और मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो बिल है ये आवश्य ही इंप्लोईमेंट हो या चाहे स्टार्ट अप इनोवेशन हो चाहे हमारे गरीब और मिडल क्लास को रिलेक्सेशन हो या हमारे जो अनदाता किसान हो उन पर फोकस हो ये मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ और मेरी एक प्रातना रहेगी हमारे सरकार से के हमारे मंडिक शेतर में अगर एक इंटरनेशनल एरपोर्ट हो तो अवश ही हमारी जनता का टूरिजम की दृष्टी से ब वेल्कम करते हैं और धन्यवाद